हेलो फ्रेंज, हाव आर यूँ, आज मैंने आपके लिए लेके आये हूँ, साबूदान का कीर, ये टेश्टी अन डिलीशियस, आप ट्राइ करके देख लीजिए, मेरे को कॉमेंट में बता दीजिए फ्रेंज, पहला मैंने ये कहना चाहते हूँ, जिन्होंने मेरे को दन्यवाद, आगे शुरू करेंगे, इसके लिए मैंने एक पाओ कप साबूदाना लेके उसको एक भार वाश करके, मैंने चार कप पानी डालके सोक कर दिया था, फ्रेंज, उसको एक गंडा साइड पे रख दीजिए, और आधा कप गूर लेके, मैंने ओबी आधा कप पानी डालके रख दिया, फ्रेंज, उसके बाद साबूदाना को स्टव पे रख के पका दीजिए, फ्रेंज, और घूर को भी आपने स्टव पे रख के अच्छे तरफ से उसको मेल्ट कर दीजिए, फ्रेंज, वो मेल्ट होने के बाद थोड़ी देर तक आपने पका दीजिए चाचनी का जरूरत नहीं है फिर उसके बाद एक चोटा कड़ाय लेके उसमें जो मर्ची आपको पसंद वाला ट्राइफ्रूर्स टाल के तोड़ी ब्राउन कलर आने तक फ्राइब करके साइड पे रख दीजिए फ्रेंस ये ट्राइफ्रूर्स जल्दी ब्राउन हो जाती है आप निकालके दूसरी बाउल में ले लिजिए फ्रेंस अभी साबू दाना थोड़ा पक चोकी है आपने इसमें और चार कप दूद भी डाल दीजिए फ्रेंस इसमें कांसिस्टेंसी थोड़ा पतला होने चाहिए क्योंकि साबू दाना का एलास्टसिटी का गुन होती है वो ठंडा होने के बार टायट हो जाती है इसलिए आपको थोड़ा गाड़ा है तो और दूद भी डाल सकते है फ्रेंस अभी साबू दाना अच्छे तरफ से पक हो चुकी है आपने आदा कप सेव लेके उसमें डालके उसको उबाल दीजिए साबू दाना उबालते समय तोड़ा एक दूसरे को चुपती है जो आप दूद डाल लेगा तब टीख हो जाती है फ्रेंस उसी समय आपने एक बार चमच के साथ हिलाते रहिए नहीं आए तो आप साबू दाना उबालते समय आपने एक दो ट्रॉप्स गी भी डाल सकते है फ्रेंस आप मेरा वीडियो को पूरा दीख लेजिए बीच पे मैंने टिप्स बताते हूं फिर आप ताकि आप मिस नहीं होना पूरा पकने के बाद आपने जो पहला रड़ी किया हुआ वो घूर का सिरप साबू दाना में डाल के उसको अच्छी तरफ से मिला दीजिए उसके बाद एक पाउचमच इलाची पौर्डर डाल के भी मिक्स कर दीजिए फ्रेंस ये इलाची पौर्डर आपको बड़िया फ्लेवर देती है ये सारे प्रोसस आपने मेडियम फ्लेम पे रखके बना दीजिए ताकि अच्छा से बनती है अभी आपने ड्राइफ रूर्स भी डाल दीजिए फ्रेंस अभी उसको भी अच्छे तरफ से मिला दीजिए फ्रेंस बस आमी आमी साबुदाना का कीर आपको तयार हो गया अब इस टाउपन करके रख दीजिए थेंक यू वे नाइस टे